आज का वरदान है, जो बच्चे त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहते हैं अथवा जो बच्चे ज्ञान के खजाने से संपन्न हैं, नॉलेजफुल आत्माएं हैं, बाबा कहते हैं वो हर परिस्थिति को स्वस्थिति के आधार से सहज पार कर लेते हैं। मास्टर त्रिकालदर्शी स्थिति क्या है? अनादि स्वरूप आत्मा का कितना शक्तिशाली है, कितना पवित्र है। आदि स्वरूप देव आत्मा के रूप में वो भी कितना सुंदर और कितना श्रेष्ठ है, कितना पावन, कितना उज्जवल है। मध्य का स्वरूप इष्ट देव और इष्ट देवी का, उसकी स्मृति आने से भी कितनी खुशी और कितने नशे का अनुभव होता है। संगम युगी ये ब्राह्मण जीवन, मैं कितनी ना महान आत्मा हूं, स्वयं भगवान मुझे पढ़ा रहे, मुझे पालना दे रहे, और जो मेरी सुषुप्त शक्तियां थी उनको भगवान स्वयं जागृत कर रहे हैं। मैं सर्वशक्तिवान की संतान हूं, मैं ब्राह्मण सो फिर फरिश्ता बनती हूँ। तो ये है मास्टर त्रिकालदर्शी स्थिति। इस स्थिति में जो बच्चे जितना स्थित होंगे, पांच स्वरूपों का जितना अभ्यास करेंगे, जिसको बाबा चौरासी जन्मों का ज्ञान कह रहे हैं, तुम भूल गए थे अपने जन्मों को, बाप ने आकर तुम्हें याद दिलाया है, तो वो चौरासी जन्मों का चक्र जितना बुद्धि में फिराते रहेंगे, शक्तिशाली बन जाएंगे। उनके लिए हर परिस्थिति को पार करना अति सहज हो जाएगा। तो त्रिकालदर्शी आत्माएं बाबा कहते हैं हर गुण हर शक्ति का यथा समय विधि पूर्वक प्रयोग करेंगे। अगर ऑर्डर करेंगे सहन करने की शक्ति को, वो तुरंत हाजिर हो जाएगी। ऐसा नहीं ऑर्डर किया और हाजिर नहीं हुई और बाद में वो शक्ति हाजिर हुई, जब परिस्थिति निकल गई, हम उसमें फेल हो गए, तो बाबा कहते हैं वो नॉलेजफुल त्रिकालदर्शी आत्माएं नहीं कहलाएंगी। तो बाबा ने हमको सर्व शक्तियां दी हैं, सर्व गुण दिए हैं। जिस समय जिस शक्ति अथवा जिस गुण की आवश्यकता है वो उस समय कार्य में लगना चाहिए। मान लो हमने कोई कार्य किया, कोई कोई श्रेष्ठ कार्य करके तुरंत अधीर्य हो जाते हैं, उसका तुरंत फल चाहते हैं। धीरज के गुण का आवाहन करो, थोड़ा धैर्य रखो। माली भी बीज बोता है, तुरंत फल तो नहीं मिलता है, उसको धीरज धरना पड़ता है, लेकिन अच्छे बीज का फल एक ना एक दिन अच्छा अवश्य मिलता है। तो धैर्यता का गुण। कोई ने कुछ कहा, कुछ बोला, मधुरता का गुण आवाहन करो। उसने जो भी बोला मुझे मिठास से बोलना है, तो मधुरता के गुण का आवाहन करो। कोई ने हमारे साथ अति अत्याचार किया, हमारी निंदा की, ग्लानि की, हमारे सम्मुख खड़े होकर ही कर रहे हैं, जैसे बाबा ने कहा सहन शक्ति का आवाहन करो, वो शक्ति काम करे, आपकी स्थिति अचल, अडोल और स्थिर रहे। और वो आपको क्या दे रहे हैं और आप रिटर्न में जो बाबा ने आपको खजाने दिए हैं वो उनको दो। तो बाबा आज हमको ये वरदान दे रहे हैं, बहुत गहरा वरदान है। चिंतन करने की आवश्यकता है कि कैसे हमें एक एक गुण अथवा एक एक शक्ति का प्रयोग करना है।